हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel technical classes में।
तो दोस्तों आज का वीडियो जो है फुली प्रैक्टिकल है और ये वीडियो जो है वीडियो नंबर 57 में जो थ्योरी बताया था उसी का प्रैक्टिकल है। तो ये देखिए, ये जो सामने आपको प्रोग्राम दिखाई दे रहा है ये सेम वही प्रोग्राम है जो हमने 57 में पढ़ा था और ये आपका मशीन चालू हो गया है। और देखिए मशीन आपका जो है जॉब को रेडी। वीडियो में हमने डिस्प्ले पे प्रोग्राम को भी दिखाया है जिससे कि आपको आसानी से समझ में आए। तो आप लोग वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिए और देखिए अभी जो है आपका 60 mm का ओडी बनाएगा। दोस्तों G71 cycle में क्या होता है कि सबसे पहले बड़ा ओडी बनाता है, उसके बाद उससे छोटा उससे छोटा करके स्टेप बाय स्टेप पूरा जॉब को कंप्लीट करता है। और जैसा कि हमने बताया था आपको कि G71 cycle जो होता है रफिंग cycle होता है। इसके बाद पूरा मटेरियल कटने के बाद हम लोग एक आपका फिनिशिंग कट चलाते हैं जो सिर्फ जी सेवेंटी से चालू करते हैं। उसमें क्या होता है कि आपका पूरा मटेरियल को जो है क्लीन कर देता है। अभी आपका रफिंग cycle चल रहा है और ये 60 mm का ओडी बना रहा है। इसके बाद दोस्तों आप लोग देखिए कि रेडियस में जो आपका 10 mm का रेडियस है उसको बनाएगा। कि हमने क्या किया, इसको हिंदी में कर दिया जिससे कि आप लोगों को अच्छा से समझ में आए। दोस्तों जो प्रोग्राम आपका CNC सिमुलेटर पे चल जाता है वो प्रोग्राम आपका मशीन में भी चल जाएगा। अगर आप कहीं प्रोग्राम गलत डालते हैं तो आपका सिमुलेटर में वही अलार्म आएगा जो आपकी CNC मशीन में आता है। तो दोस्तों आप लोग प्रोग्राम बनाकर अपना सिमुलेटर में डालकर उसको आप चेक कर सकते हैं मशीन पे रन करके। अगर आपका प्रोग्राम गलत होगा तो वहाँ अलार्म दे देगा, उसको आप लोग सुधारने के बाद जो है अपने मशीन पे डालकर रन कर सकते हैं। देखिए अभी जो है आपका ये 40 mm का ओडी बनाएगा और इसी में देखिए ये जो है रेडियस बना रहा है। अभी इधर घुमाएंगे इसमें आपको समझ में आएगा। देखिए अंदर थोड़ा थोड़ा मटेरियल छोड़ते आ रहा है और उसी को जो है ये बाद में 10 mm का रेडियस बनाएगा। देखिए अब आपको सामने दिखाई दे रहा होगा रेडियस के लिए ऑटोमेटिक अपना वहाँ पे पॉइंट छोड़ते जा रहा है क्योंकि बाद में उसको रेडियस बनाना है। दोस्तों ये सिमुलेटर का जो ऐप्स है बहुत कमाल का ऐप्स है। देखिए आपके पास मशीन नहीं है फिर भी आप प्रैक्टिकल करके अपने प्रोग्राम का अभ्यास कर सकते हैं, सीख सकते हैं। ये कितना मज़ा आ रहा है देखने में दोस्तों, एकदम आपको लगेगा कि जो अच्छा ओरिजिनल मशीन है उसी पे आप काम कर रहे हैं। और ये देखिए आपका जॉब जो है लगभग रेडी हो गया है। ये देखिए ये आपका फिनिशिंग कट चला रहा है लास्ट। और ये आपका मटेरियल देखिए कितना शानदार मटेरियल आपका बनकर कंप्लीट हो गया। अभी इसको हम सामने ला के आपको दिखाएंगे जूम करके।
देखिए कितना शानदार मटेरियल लग रहा है। और ये शानदार इसलिए बना है क्योंकि हमने जॉब का जो प्रोग्राम बनाया था वो बिल्कुल एक्यूरेट डायमेंशन लेकर कैलकुलेशन करके बनाया था। देखिए बहुत ही शानदार जॉब।
तो आशा करते हैं आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और आपके मन में अगर इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में अपना क्वेश्चन डालिए। हम कोशिश करेंगे कि जितना से जल्द से जल्द हो सके उस कमेंट पे एक वीडियो बना के आपको आंसर दें। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं और आपको हमारे चैनल से थोड़ा भी जानकारी मिलता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।